मोटू पतलू और जादुई मूंगफली की खेती। फुरफुरी नगर में मोटू और पतलू नाम के दो दोस्त रहते थे। दोनों की दोस्ती बहुत गहरी थी और वे हमेशा साथ रहते थे। एक दिन मोटू और पतलू जंगल में टहलने गए। चलते चलते उन्हें एक पुराना जादुई बगीचा मिला। बगीचे के बीचों बीच एक अजीब सा पौधा था जिसके नीचे एक बड़ा सा मूंगफली का दाना पड़ा था। मोटू ने उत्साहित होकर कहा, पतलू, यह मूंगफली कुछ खास लग रही है। क्यों न हम इसे अपने खेत में लगाकर देखें? पतलू ने सहमति में सिर हिलाया और बोले, ठीक है मोटू, इसे लगाकर देखते हैं। शायद हमें कुछ अच्छा मिल जाए। दोनों मूंगफली का दाना लेकर अपने खेत में आए और उसे वहां बो दिया। कुछ दिनों बाद उन्होंने देखा कि उस जगह पर एक बड़ा और चमकदार पौधा उगाया था। पौधे पर चमचमाती मूंगफलियां लगी हुई थी। मोटू ने एक मूंगफली तोड़कर खाई और अचानक से उसकी ताकत बढ़ गई। उसने पतलू से कहा, पतलू, यह तो जादुई मूंगफली है। इसे खाने से हमें ताकत मिलती है। पतलू ने भी एक मूंगफली खाई और उसे भी बहुत ताकत महसूस हुई। दोनों ने सोचा कि अगर वे इस जादुई मूंगफली की खेती करें तो वे फुरफुरी नगर के सभी लोगों की मदद कर सकते हैं। उन्होंने और भी मूंगफलियां बोई और कुछ ही दिनों में उनके खेत में जादुई मूंगफलियों का बगीचा तैयार हो गया। एक दिन फुरफुरी नगर में एक बड़ा तूफान आया और बहुत सारे पेड़ टूट गए, घरों को नुकसान हुआ और लोग परेशान हो गए। मोटू और पतलू ने सोचा कि अब समय आ गया है जब वे अपनी जादुई मूंगफली से लोगों की मदद कर सकते हैं। उन्होंने नगर के सभी लोगों को जादुई मूंगफलियां बांटी और उन्हें खाने को कहा। मूंगफली खाने के बाद सभी लोगों को ताकत और ऊर्जा मिल गई। उन्होंने टूटे हुए पेड़ हटाए, घरों की मरम्मत की और नगर को फिर से सुंदर बना दिया। फुरफुरी नगर के लोग मोटू और पतलू की तारीफ करने लगे। उन्होंने कहा, मोटू और पतलू, तुम दोनों ने हमारी बहुत मदद की है। हम तुम्हारे आभारी हैं। मोटू और पतलू ने मुस्कुराते हुए कहा, हमने तो सिर्फ जादुई मूंगफलियों का उपयोग किया है। असली जादू तो इन मूंगफलियों में है।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.